हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हण्टर आयोग, जिसे हम भारतीय शिक्षा आयोग भी कहते हैं। इससे पहले मैं 1986 की शिक्षा नीति वीडियो डाल चुका हूँ अपने चैनल पे। उसका लिंक मैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं आगे। तो इस आयोग की अध्यक्षता की थी विलियम हण्टर ने, तो इसलिए इस आयोग का नाम हण्टर आयोग पड़ा। और इसकी नियुक्ति में, आई I mean mean, इस आयोग की नियुक्ति में लॉर्ड रिपन ने बड़ी सहायता की थी, ये याद रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इस आयोग में क्या था कि इस आयोग में प्राथमिक शिक्षा पर बल दिया, क्योंकि प्राथमिक शिक्षा किसी भी शिक्षा का आधार होता है, किसी भी प्रकार की शिक्षा का आधार होता है, तो इसलिए इसमें प्राथमिक शिक्षा पर बल दिया गया। और इसमें यह कहा गया कि प्राथमिक शिक्षा सभी व्यक्तियों को, सभी लोगों को समान रूप से मिलनी चाहिए। नंबर दो, आदिवासियों को और पिछड़ी जाति के लोगों को भी शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि वो अपने भविष्य का अच्छी तरह से निर्माण कर सके। ठीक है, प्राथमिक शिक्षा दी जानी चाहिए। ठीक है, प्राथमिक शिक्षा का जो व्यवहारिक बनाया जाए, यानी प्राथमिक शिक्षा को व्यवहारिक बनाया जाए, यानी कि <clears throat> उस समय के अनुकूल बनाया जाए, मतलब अच्छी शिक्षा हो। यानी ये बनी थी 1982 में, और सॉरी 1882 में बनी थी हमारा हण्टर आयोग की शिक्षा, हण्टर आयोग बना था 1882 में। तो उस समय के अनुसार शिक्षा बनाई जाए, यानी कि शिक्षा व्यवहारिक होनी चाहिए। ठीक है, पाठ्यक्रम ऐसे पाठ्यक्रम ऐसे विषय शामिल किया जाए जो जिसे पढ़ के छात्र आत्मनिर्भर बन सके, मतलब फालतू के पाठ्य फालतू का कुछ मटेरियल ना डाला जाए पाठ्यक्रम में, ऐसी शिक्षा बनाई जाए, ऐसी शिक्षा दी जाए जिससे वो बंदे आत्मनिर्भर बन सके। ठीक है, प्राथमिक शिक्षा का संचालन और प्रशासन किसको दे दिया जाए? हमारे नगर पालिकाओं और परिषदों को स्थानीय स्तर पर। <clears throat> तो इसलिए ये स्थानीय स्तर पर इसलिए दिया जा सके क्योंकि वो सुचारू रूप से शिक्षा को, यानी कि स्कूल्स को और प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा दे सकते हैं नगर पालिकाएं और जिला परिषद, इनके द्वारा सुचारू रूप से शिक्षा चलाई जा सकती है प्राथमिक स्तर पर। इसलिए इसका संचालन और प्रशासन किसको दे दिया जाए? किसको दे दिया जाए? नगर पालिका और जिला परिषदों को। ठीक है, और इनके द्वारा पृथक कोषकों की स्थापना की जाए। इनके द्वारा पृथक कोष यानी कि अलग से एक कोष होना चाहिए जिसपे प्राथमिक शिक्षा पर ही ध्यान धन व्यय हो, खर्च हो। यानी कि शहर का जो गांव का जो धन है वो शहर पे खर्च हो रहा है और शहर का जो है वो शहर पे ही खर्च हो रहा है। इसलिए कहा गया है कि गांव का जो धन है, शिक्षा का धन है, वो गांव पे ही खर्च हो, ना कि शहर पे।
संपूर्ण देश में एक ही पाठ्यक्रम होना चाहिए शिक्षा के लिए। तो जैसे आप वन कार्ड वन नेशन पढ़ते हैं आजकल, तो उस उस तरह से उस समय 1882 में कहा गया कि संपूर्ण देश में एक ही पाठ्यक्रम होना चाहिए शिक्षा के लिए। और स्थानीय स्तर पे जो सरकारी स्कूल है, ठीक है, उन्हें सरकार सुविधाएं प्रदान करे, ठीक है, और उनको संरक्षण प्रदान करे। तो अब ये सात पॉइंट थे, आप इसे याद रखिएगा। अब ये इसके दोष क्या हैं जिसकी वजह से यह सफल रहे? तो इसमें मौलिकता की कमी थी, ठीक है, और वुड के घोषणा पत्र को इसमें पूरी तरीके से टेप यानी कॉपी कर दिया गया था, ठीक है, कुछ नया नहीं था। हण्टर आयोग में मुसलमानों के लिए अलग शिक्षा, अलग से शिक्षा की सिफारिश की गई और इसे संपर, इससे सांप्रदायिकता बढ़ी, ठीक है। इस आयोग में शिक्षक प्रशिक्षण और व्यावसायिक शिक्षा पर बहुत कम ध्यान दिया गया, ठीक है। और इसमें जो प्राथमिक शिक्षा का बोझ स्थानीय स्तर पर डाल दिया और उनके पास पैसा नहीं था संचालन और प्रशासन के लिए। प्राथमिक प्राथमिक जो प्राथमिक जो इसमें जो प्राथमिक शिक्षा का बोझ है ना, वो स्थानीय स्तर पर डाल दिया गया, लेकिन उनके पास पैसा नहीं था इसके प्रशासन और संचालन के लिए, ठीक है। ये हमारा था हण्टर आयोग के दोष। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में बताइएगा, और thank you देखने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में ही बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिएगा सब्सक्राइब करने के साथ ही, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद देखने के लिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखते जाइएगा, उसमें उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति के बारे में बताया गया है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है आज के हिसाब से भी, ठीक है। और आज भी वही चली आ रही है शिक्षा नीति, तो आप उसे देखना ना भूलिएगा। धन्यवाद।